दोस्तों हमारे आस पास हरे भरे पोधों का होना हमें स्वस्त रखने में बहुत थी महत्पूर्ण भिमकार नहीं बहता है बहुत सारी सुयंटिपिक एस्टेडीज ये कहती हैं कि जो लोग ऐसे माहौल में रहते हैं या कार करते हैं जहां पर ग्रीन बेल्ट अर्थात हरे भरे पोधे प्रचुर मात्रा में पाय आते हैं ऐसे लोगों की एकागरता, कारेश हमता, मेमरी पावर तथा एनर्जी लेवल काफी हाई होता है। ऐसे लोगों का मानसिक स्वास्त भी काफी अच्छा होता है और उनमें चिंता, तनाव, कुरोध तथा अन्य प्रकार के मानसिक आउसाद भी काफी कम देखने को मिलते हैं। साहरों में रहने वाले लोग अपने इसकमी को अपने घरों और आफिसेज में इंडोर प्लांट्स लगाके पूरी कर सकते हैं। या फिर अपने आसपास की ग्रीन विल्ट पे अकसर साहर के लिए जा सकते हैं। इसी सिलसिले में हम अपने परिवार के साथ बहराय चिस्सित कतर्णिया घाट के जंगलों में सहर के लिए निकले और वहां के जंगलों का प्राक्तिक संदर अपने कैमरे में कैद किया। तथा एक अद्भूत ब्रच जिसको लाफिंग प्लांट भी कहते हैं क्योंकि इसके तने को सहलाने पर इसकी डालियां और पतियां हिलने लगती हैं का लाइब डेमो भी किया जिसे हम आपके साथ सेयर करना चाहते हैं। कतरनिया घाट लगनों से लगवग 220 किलोमेटर के दूरी पर है जिसे तैक करने में लगवग 5 भंटे का समय लगता है। रास्ते में हम लोग सारदा नार तथा उस पर बने हुए डेम को पार करते हुए कतरनिया घाट के घने जंगलों में प्रोष किया। और वहां साम को हमें को ने ट्री हाट देखा तथा कतरनिया के जंगलों के वीच से गुजनने वाली गिर्वा नदी में बोटिंग करते हुए उसके किनारों पर बसे रुमांचित कर देने वाले घने जंगलों को अपने कैमरे में कैद किया। ये घने जंगल हमारे संथ महात्माओं के लिए ध्यान की गराईयों में उतर कर मन को सांथ और सक्चाली बनाने का बहुत बड़ा स्रोत रहे हैं। और वैसे भी कोई ठका हुआ या तनाव ग्रस्त बेक थोड़ी देर के लिए इन पेड़ों की ठंडी चाओं में बैठे तो उसकी सारी ठकान और तनाव स्वता ही स्वत्त हो जाएगा। अगले दिन हम लोग सुबह जंगल सफारी में बैठकर हरे भरे जंगलों के बीच से गुजरते हुए अपने मन को रुमाचित करते रहें। रास्ते में हम लोगों को एक जहर पर जंगल के राजा सेर के दूरलब दरसन करने को भी मिले। अंत में हम लोग उस अद्भूद लाफिंग प्लांट के पास पहुचे तथा उसकी सतता पर रखने के लिए दो तीन बार लाइब डुमों किया और वहां के नेचर गाइड किसंद से बात की। दोस्तों करतनिया के जंगलों में मुझे प्रकति का एक बहुत ही अद्भूद नजारा देखने को मिला है। इसको गुदगुदी का प्लांट कहते हैं और यह कहते हैं कि इसके तने को सहलाने से इसकी सारी पत्तियां हिलने लगती हैं। और इसको तने को सहलाने के थोड़ी दिर बाद इस सारी पत्तियां हिलने लगी हैं। इनमें मुमेंट होने लगा है। सिर्फ तने को सहलाने से ही इसकी सारी पत्तियां हिलने लगी है। यह बहुत ही अद्भूद नजारा है प्रकति का। अब इसको तैने को सहलाना हम बंद करेंगे इसको सहलाना बंद करते ही ये सारी पत्तियां फिर से हिलना बंद हो गई है ये किसन जी है यहां के नेचर गाइड है करतनिया जंगल गाड के ये इसके बारे में कुछ बताना चाहेंगे सर मेरा नाम किसन है मैं यहाँ पे नेचर गाइड हूं और यह भारत और नैपाल की जीमा पर वाड़ लाइफ सेंचुरी छेतर कत्रया घाट है इसमें पूरे जंगल में सर यह पेड कहीं नहीं है यह गुदगदी का पेड़ है इसका साइंटिस नेम वी चूट भी गएते हैं यह पूरे जंगल में कहीं नहीं है इसे एरिया में चाथ-पांच पेड़ हैं जिसमें दो पेड सूग गये हैं सर तो यह पेड जो है तो गुदगदी लगाने पर कमपनिसमें होता है सर तो आप हम गुदगदी लगाते हैं इस पेड़ में यह देखिए सिर्फ गुदूदी लगाने से ही सारी पत्तियां हिल नहीं है यहां से गुदूदी लगा रहा है किसंजी और यह पेंड की सारी पत्तिया और डाले हिलने लगी है यह यहां के नेचर गायट की संजी है इस पेंड के तन्य की को सहला रहा है और पेंड के तन्य को सहलाने के थोड़ी धिर Bad इसकी डालिया और पत्तियां सारी हिलने लगी है ये देखिए सिर्फ तने को सहला रहे हैं उस पर कोई धक्कान लगा रहे हिला नहीं रहे और ये सारी डालियां और पत्तियां खिलने लगी हैं अब ये तने को सलाना बंद करेंगे तने को सलाना बंद करने के थोड़ी देर बाद ये पत्तियां और डालियां सारी फिर से इच्छित हो गई है बहुत ही अद्भूत न जा रहा है प्रकतिकाये दस्तों एपरश्ट इस बात का संदेश दिता है कि पिन्ट पोद्धे भी हमारे तरह समय दिन्सिल होते हैं उन्में जीवन होता है और वो हमारे इसपर्स को महसूस कर सकते हैं अधर हमें उन्हें किसी तरह का नुक्सान नहीं पहुचाना चाहिए